Hello friends, welcome back to Darpan Boutique. तो कैसे हैं आप सभी? और आज हम बनाने वाले हैं, थंबनेल में तो वैसे आपने देख ही लिया होगा, पर फिर भी मैं आपको बता देती हूँ, आज हम बनाने वाले हैं Santa Claus dress, क्योंकि 25 दिसंबर आने वाला है और आने वाला है क्रिसमस। क्रिसमस के लिए सभी बच्चों के स्कूल में फंक्शंस होते हैं और सबकी मम्मियाँ परेशान होती हैं कि उनके बच्चों के लिए ड्रेस अरेंज करने में, और वो ड्रेस बहुत ज़्यादा महंगे भी आते हैं। तो मैंने सोचा कि आप लोगों को एक सुंदर सा क्रिसमस ड्रेस बनाना सिखा देते हैं, ताकि सबकी मम्मियाँ अपने अपने बच्चों के लिए ये वाला ड्रेस बना लें क्रिसमस के लिए। और ये Santa Claus dress बनने के बाद कुछ इस टाइप का लगने वाला है। इस टाइप का हमारा फ्रॉक रहेगा और इसके साथ हम बनाने वाले हैं इस टाइप का कैप जो सेंटा क्लॉज पहने रहते हैं। तो कैप बनाना भी मैं आपको इसी वाली वीडियो में सिखाऊंगी। और इसके साथ जो नेक बना रहे हैं हम वो बनाएंगे कुछ इस टाइप का वी वाला, वी नेक, और जिसमें कॉलर टाइप की हम इसमें एक पट्टी दे रहे हैं। और इस टाइप की हमारी नॉर्मल सी स्लीव्स रहेंगी। और सेंटा क्लॉज की ड्रेस में यहाँ पर पट्टी रहती है तो हम व्हाइट कलर की पट्टी भी दे रहे हैं। और पूरा ड्रेस कुछ इस टाइप का लगने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स करते हैं इसकी कटिंग करना स्टार्ट। तो फ्रेंड्स जैसा कि आपको पता है कि सेंटा क्लॉज की जो ड्रेस होती है वो होती है रेड कलर की एंड वाइट कलर की। और ये वाली जो ड्रेस होती है वो हमेशा वेलवेट के फैब्रिक से बनी होती है। मैंने जितनी भी ड्रेसेस देखी हैं वो वेलवेट से ही बनी होती हैं, इसीलिए हमने भी वेलवेट का ही फैब्रिक लिया है। ये हमारा फॉरबे का वेलवेट है, ये देखिए फॉरबे का वेलवेट है और ये स्ट्रेचेबल नहीं होता है, कहीं से भी स्ट्रेच नहीं होगा। तो ये जो रेड वाला वेलवेट है ये हमने लिया है दो मीटर फैब्रिक और इस फैब्रिक की विड्थ है 44 इंच की। ये रेड वाले वेलवेट से तो हमारा पूरा ड्रेस बनने वाला है और व्हाइट कलर की पट्टियां लगी हुई रहती हैं सेंटा क्लॉज की ड्रेस में, तो हमने भी ले लिया है व्हाइट कलर का वेलवेट। तो ये मैंने अलग से नहीं खरीदा है, ये मेरे पास टुकड़े पहले से पड़े हुए थे तो मैं वही यूज करने वाली हूँ। ये मेरे पास कुछ इस टाइप का है, अगर आपके पास नहीं है तो आप आधे मीटर अलग से ले सकते हैं डिजाइनिंग के लिए, पट्टी वगैरह के लिए। तो इस ड्रेस को बनाने के लिए ये रहा हमारा मेजरमेंट। लंबाई जो है हमारी 31 इंच की है, चोली है 13 इंच की, सीने का नाप है 30 इंच का, कमर 24 इंच, स्लीव्स है हमारी 15 इंच की और मोरी रहेगी स्लीव्स की 10 इंच की, गला है आगे का 6 इंच का और पीछे रहेगी इसमें पैक। तो सबसे पहले हम निकालेंगे चोली। अभी हमारा फैब्रिक सिंगल है, इसको यहाँ से फोल्ड कर देना है, इसको एक बार और फोल्ड कर लेंगे तो ये हो गया हमारा फोर फोल्ड। यहाँ से स्केल को रखना है एक इंच तिरछा करके, शोल्डर हम एक इंच डाउन कर लेंगे। शोल्डर रखना है हमें सवा सात इंच के, यहाँ से इंची टेप को रखेंगे, आर्मोल्स रखेंगे साढ़े छह इंच पर और चोली की लंबाई है हमारी तेरह इंच की, तो हम चौदह इंच पर निशान लगा लेंगे। आधा इंच सिलाई में यहाँ पर दब जाएगा और आधा इंच यहाँ पर दब जाएगा, तो चोली हमारी तैयार तेरह इंच की आ जाएगी। अब लगाएंगे हम फिटिंग के निशान। सीना है हमारा तीस इंच का, तीस इंच में दो इंच की लूजिंग ऐड करेंगे तो हो जाएगा बत्तीस इंच। बत्तीस का चौथाई भाग कर लेंगे क्योंकि कपड़ा रखा है हमारा चार भाग में, तो आ जाएगा आठ इंच। तो सीने का नाप लगाएंगे हम आठ इंच। कमर है हमारे चौबीस इंच की, दो इंच की लूजिंग ऐड करेंगे तो हो जाएगा छब्बीस इंच। छब्बीस का चौथाई भाग करेंगे तो आ जाएगा साढ़े छह इंच। साढ़े छह इंच पर निशान लगाएंगे। अब इन निशानों को लंबा कर लेंगे, यहाँ पर एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और इस निशान को इससे मिला देंगे।
और यहाँ पर थोड़ा सा मार्जिन रख लेंगे ताकि ये ड्रेस हमारे बाद में भी काम में आ जाए, क्योंकि नेक्स्ट ईयर तक आपका बच्चा बड़ा हो जाएगा या फिर जिसके लिए भी आप बना रहे हैं वो थोड़े हेल्दी भी हो गए तो बाद में हम इसको खोल के लूज कर सकें। अब यहाँ से इंची टेप को रखना है और पौने एक इंच पर निशान लगा देना है और यहीं से इसकी गोलाई दे देंगे इस तरह से। अब इन्हीं निशानों के ऊपर से कटिंग कर लेंगे। यहाँ पर एक कट लगा देंगे और एक कट यहाँ पर लगा देंगे फिटिंग का। अब इन दोनों पार्ट्स को अलग-अलग कर लेंगे, बैक पार्ट को उल्टा करके रख लेंगे। यहाँ से करना है हमें नेक की कटिंग। तो नेक की विड्थ रखेंगे हम पौने तीन इंच और लंबाई रखने वाले हैं एक इंच। इस तरह से मिला दीजिए और इसकी कटिंग कर दीजिए। सेंटर का एक कट लगा देंगे। बैक पार्ट की कटिंग हो चुकी। अब ले लिया है हमने अपने फ्रंट पार्ट को, इसको भी वापस से जमा के रख लेंगे। आगे साइड के आर्म होल्स में देना है हमें एक्स्ट्रा गोलाई। तो यहाँ से इंची टेप को रखना है और सवा एक इंच पर निशान लगाना है और इस तरह से इस निशान को तिरछे में लगाएंगे। अब यहाँ से हमें इसकी गोलाई देना स्टार्ट करना है और इस तरह से मिलाते हुए यहाँ से ऐसे मिलाएंगे। ये हो गई हमारी आगे साइड की गोलाई। अब करेंगे हम नेक की कटिंग। तो नेक की विड्थ भी हम रखने वाले हैं पौने तीन इंच और नेक की लंबाई है हमारी छः इंच की, तो छः इंच पर निशान लगा लेंगे और इस वाले निशान को इससे मिला देंगे और इसकी कटिंग कर देंगे। तो दोनों साइड की चोली हमारी कटिंग हो चुकी है। अब इस फैब्रिक को हमें खोल देना है। यहाँ से लेके यहाँ तक हमारे फैब्रिक की विड्थ जितनी भी है उतना ही फैब्रिक हमें ले लेना है लेंथ में। तो हमारे फैब्रिक की विड्थ है 44 इंच की, तो 44 इंच पे हमने यहाँ पर निशान लगा दिया है और यहाँ से इस फैब्रिक की कटिंग कर देंगे। तो यहाँ से हमने इसकी कटिंग कर दी है। ये फैब्रिक बचा है, इसमें से हम स्लीव्स निकाल लेंगे। और ये जो हमने फैब्रिक कट किया है ये अभी हमारा यहाँ से length wise and width wise same है, पूरा चौकोर कपड़ा है। इसको हमें यहाँ से फोल्ड कर देना है एक बार और यहाँ से एक बार और फोल्ड कर देना है। और अब हम लगाएंगे यहाँ से कमर का निशान। तो अभी हमारा फैब्रिक रखा है फोर फोल्ड में, तो हमारी कमर का चौथा ही भाग निकला था साढ़े छह इंच, तो हमें यहाँ पर साढ़े छह इंच पर निशान लगाना है। तो यहाँ से गोलाई में साढ़े छह चाहिए, तो साढ़े छह इसका ले लेंगे आधा, तो आएगा हमारा सवा तीन इंच। सवा तीन लगा देंगे इस साइड और सवा तीन लगा देंगे इस साइड, तो हो जाएगा साढ़े छह इंच। और ऐसे ही सवा तीन का निशान हमें पूरी गोलाई से लगा देना है। अब इसको यहाँ से इस तरह से मेज़र करेंगे तो ये देखिए हमारा फिक्स बिल्कुल साढ़े छह इंच आ रहा है। ये तो हो गया हमारा कमर का निशान। अब लगाएंगे हम लंबाई का निशान। तो हमारी चोली है तेरह इंच की, तो यहाँ से इंची टेप को रखना है तेरह इंच पर। चोली का हमने तेरह इंच ऊपर छोड़ दिया है और यहाँ से लंबाई लेंगे तो लंबाई है हमारी थर्टी वन इंच की, तो थर्टी वन हो गई हमारी लंबाई और एक इंच हो गया हमारा सिलाई मार्जिन। आधे इंच यहाँ पर सिलाई में दब जाएगा और आधे इंच यहाँ पर दब जाएगा, तो बन के आ जाएगा हमारा थर्टी वन इंच। तो अब यहाँ से देखना है हमें, तो ये आ रहा है टोटल उन्नीस इंच का। तो इसी तरह से हम गोलाई में उन्नीस उन्नीस इंच पर निशान लगाते जाएंगे। ये देखिए गोलाई में हमने उन्नीस पर निशान लगा लिए हैं।
तो ये घेर भी हमारा निकल चुका है, तो चोली भी निकल गई, घेर भी निकल गया। घेर को करेंगे साइड में। ये जो फैब्रिक बचा है इसमें से निकालना है हमें स्लीव्स, तो इसको हमें लेना है और यहाँ से फोल्ड कर लेना है और एक बार और फोल्ड कर लेंगे। और जितनी आपकी स्लीव्स की चौड़ाई हो आपको उतना ही फोल्ड करना है। तो सीने का चौथाई भाग निकला था आठ इंच, तो आठ इंच में एक इंच प्लस करके नौ इंच पर यहाँ पर हमें इसकी चौड़ाई लेनी है। यहाँ से इंची टेप को रखेंगे। स्लीव्स की लंबाई है हमारी पंद्रह इंच की, इसमें हम निशान लगाएंगे चौदह इंच पे, तो ये आ रहा है हमारा पूरा फिक्स चौदह इंच। आधा इंच सिलाई में यहाँ पर दब जाएगा और आधा इंच यहाँ पर दब जाएगा, तो स्लीव्स रेडी आ जाएगी हमारी तेरह इंच की। हमें चाहिए स्लीव्स पंद्रह इंच की, दो इंच की पट्टी व्हाइट कलर की हम अलग से ऐड करेंगे इसमें। तो ये हमारी स्लीव्स की लंबाई हो गई। स्लीव्स की मोहरी है हमारी दस इंच की, दस का आधा हो जाएगा पाँच इंच, दो इंच का इसमें मार्जिन रख लेंगे। यहाँ से इंची टेप को रखना है, साढ़े तीन इंच स्लीव्स को डाउन कर लेंगे और यहाँ से हम स्लीव्स का शेप ड्रॉ कर लेंगे। इस निशान को इससे मिला देंगे। अब इन्हीं निशानों के ऊपर से कटिंग कर लेंगे। सेंटर का एक कट लगा देंगे। अब यहाँ से दो फैब्रिक पकड़ेंगे और नीचे वाले दो फैब्रिक में गोलाई कर देंगे। स्लीव्स भी हमारी कटिंग हो गई हैं। तो हमारी चोली की कटिंग हो गई, नीचे के घेर की कटिंग हो गई, स्लीव्स की कटिंग हो गई। अब हमें निकालना है नेक की पट्टी, स्लीव्स की पट्टी एंड घेर की पट्टी। तो ये सब हम निकालेंगे बाद में। पहले हम करते हैं स्टिचिंग करना स्टार्ट, क्योंकि पहले हमें शोल्डर अटैच करना पड़ेंगे। इसके बाद निकलेगी हमारी नेक की पट्टी, तो हम सारी पट्टियां एक साथ निकाल लेंगे। तो कटिंग तो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अगर आपको कटिंग पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए करते हैं स्टिचिंग करना स्टार्ट। बैक वाली चोली को हम खोल के सीधा करके रखेंगे, इसके ऊपर रख लेंगे फ्रंट वाली चोली को उल्टा करके। पक्की सिलाई लगाकर दोनों शोल्डर को अटैच करेंगे। इस तरह से तिरछे में इसको कट कर लेना है। इसके बाद इसको हम यहाँ से खोल देंगे और यहाँ से इसको ऐसे डबल करके रख लेंगे। तो अब हमने ले लिया है अपना वेलवेट का फैब्रिक, इसको हमें लेना है और यहाँ से फोल्ड कर लेना है बीच में से। अब यहाँ से एक निशान लगाएंगे और यहाँ से इंची टेप को रखना है और तीन इंच पर निशान लगा लेना है। और अब हम लेंगे अपने नेक को और इसके ऊपर रख देंगे। ये वाले निशान से इस तरह से मिला के रखना है हमें अपने नेक को। अब इसी के बराबरी से कटिंग कर लेंगे। अब इसको हमें हटा देना है। अब यहाँ से हमें तीन तीन इंच पर निशान लगाते जाना है और यहाँ से हमें इसको गोल नहीं करना है, इसको वी का शेप देना है, इसलिए इस तरह से निशान लगाएंगे। अब इन्हीं निशानों के ऊपर से कटिंग कर लेंगे। पट्टी निकल गई है। अब इसको उठाना है और यहाँ पर रख देना है और इसी के बराबरी से एक पट्टी और निकाल लेंगे। तो इसी की जैसे हमने एक पट्टी और निकाल ली है, इसको हटाएंगे। अब ये जो दोनों पट्टियां निकाली हैं इसको हमें खोल के सीधा करके रख लेना है। इसके ऊपर रखेंगे हम इस वाली पट्टी को उल्टा करके, सभी जगह से बराबर मिलाकर इसको अच्छे से जमा देना है। यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक इसमें हम सिलाई लगा देंगे। यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक हमने सिलाई लगा दी और पूरे गोल गोल में लगाई है, ध्यान रखना आप। अब इसको हम यहाँ से इसके कॉर्नर्स को कट कर देंगे। इस तरह से कट्स लगा देना है।
अब यहाँ से इसको पलट के सीधा कर लेंगे। ये हो गया पलट के सीधा। अब यहाँ पर सिलाई लगा देंगे और यहाँ पर पॉइंट की सिलाई लगा देंगे। तो अब हमारी ये दिल वाली पट्टी रेडी हो चुकी है। तो चलिए अब इसको लगाते हैं। तो इस पट्टी को हम इस तरह से अटैच करेंगे कि ये जो चोली है इसको रख लेंगे हम खोल के उल्टा करके, और इस पट्टी को हमें यहाँ से रखना है पीछे वाली साइड से, बैक वाली साइड से इसको रख दिया हमने और यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक इसमें सिलाई लगा देंगे। अब इसमें लगाएंगे हम कट्स। नोक के पास ध्यान रखना है, सिलाई नहीं कटनी चाहिए। इसको पलट के पूरा ऊपर कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से। इसके ऊपर हम पॉइंट की सिलाई नहीं लगाएंगे, हम लगाएंगे इस मार्जिन को अटैच करने की सिलाई, जिससे हमारी ये जो पट्टी है ये इधर अंदर होना बंद हो जाएगी, इस टाइप से पूरी बाहर निकल आएगी। तो ये वाली सिलाई लगाने के बाद ये देखिए अब हमारी कॉलर का लुक बिल्कुल कॉलर जैसा ही दिख रहा है। तो अब हमें लगाना है स्लीव्स, तो स्लीव्स रेडी कर लेते हैं। पहले हम करेंगे अपनी स्लीव्स की पट्टी को कट। तो यहाँ पर हमें लगाना है दो इंच की पट्टी। हम लगाएंगे इसको बढ़ता हुआ क्योंकि ये स्लीव्स हमारी यहाँ से छोटी हैं। तो दो इंच की पट्टी लगाने के लिए दो इंच हमारा ऊपर साइड का और दो इंच इसके नीचे साइड का, तो टोटल हो जाएगा चार इंच, और आधे आधे इंच दोनों साइड सिलाई का, तो टोटल हो जाएगा हमारा पाँच इंच। तो हमें करना है इसमें से पाँच इंच की पट्टी कट। तो लंबाई तो हो गई पाँच इंच, इसको यहाँ से फोल्ड करेंगे, चौड़ाई चाहिए हमें अपने स्लीव्स के नाप से, तो ये हो गई इसकी चौड़ाई। तो ये हमारी एक पट्टी निकल चुकी है, इसी के जैसे एक पट्टी और निकाल देंगे। तो सेकंड पट्टी भी हमारी निकल चुकी है। अब इसको अटैच करेंगे, स्लीव्स को ओपन करेंगे, बैक साइड से रख लेंगे, पट्टी को लेना है, इसको भी हमें बैक साइड से रख देना है उल्टा करके, यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगा देंगे। अब इसको यहाँ से पलट देंगे, पलट के सीधा कर लेंगे, सीधा करके इस मार्जिन को यहाँ पर अटैच कर देंगे। अब इस पट्टी को हम ऊपर साइड पलट देंगे और इसमें से आधे इंच मार्जिन को अंदर करते जाएंगे। स्लीव्स हमारी बन चुकी हैं। अब इनको अटैच करेंगे। स्लीव्स की गोलाई और फ्रंट साइड की गोलाई देखते हुए नॉर्मल स्लीव्स की तरह हम इनको अटैच करेंगे यहाँ पर इस तरह से। डबल सिलाई लगाकर दोनों स्लीव्स को हमने अटैच कर दिया है और अब थोड़ा-थोड़ा फील आ रहा है सेंटा क्लॉज वाला। तो अब इसको हमें यहाँ से इस तरह से मिला देना है। यहाँ से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगा देंगे और यहाँ से स्लीव्स को मिलाएंगे और यहाँ से स्लीव्स में भी सिलाई लगा देंगे। इसी तरह से हम दोनों साइड की फिटिंग कर देंगे। तो दोनों साइड की फिटिंग हमारी हो चुकी है। अब इसको कर लेते हैं हम सीधा। तो हमारे सेंटा क्लॉज का ब्लाउज तो बन चुका है, फ्रॉक और बना लेते हैं नीचे की। तो अब इसकी कमर में हमें करना है अपना घेर अटैच। तो ले लेते हैं अपने घेर को और इसके नाप से करेंगे हम पट्टियों की कटिंग। हमें अपने घेर के नाप से इस वेलवेट में से पट्टियां कटिंग करनी है। तो इसको हमने बिल्कुल खोल के सिंगल करके रख लिया है। अपने घेर को लेंगे और इस तरह से इसके ऊपर रख देंगे मिलाकर। अब इसी के नाप से हम इसकी कटिंग कर देंगे।
तो इसकी कटिंग करने के बाद ये जो नीचे से फैब्रिक बचा है इसको लेंगे हम और इतनी जगह जो हमारी कम है यहाँ पर लगाएंगे इसको। तो देख लेते हैं ये कैसे सेट हो पा रहा है। पहले तो हम इसको यहाँ पर रख के देख लेते हैं, ऐसे नहीं हो पा रहा है तो इसको घुमा देते हैं और यहाँ से रखेंगे। अब चेक कर लेते हैं, अब ठीक है, अब हो पा रहा है। तो अब इसी के बराबरी से कटिंग कर देते हैं। तो अब इसको हटा देंगे यहाँ से। ये जो हमने इसकी गोलाई से कटिंग की है, यहाँ से इसकी चार चार इंच चौड़ी पट्टी निकालेंगे। चार चार इंच पर गोलाई से निशान लगाएंगे। अब इन्हीं निशानों के ऊपर से कटिंग कर देंगे। तो यहाँ से लेके यहाँ तक एक साइड के घेर के लिए तो पट्टी हमने इसमें से निकाल ली है। अब सेम ट्रिक से हमें इसको फिर से लेना है और फिर से इसके ऊपर रख देना है और इसी तरह से हम एक पट्टी और निकाल लेंगे। तो फर्स्ट वाले के जैसा ही हमने सेकंड वाले साइड के घेर के लिए भी पट्टी निकाल ली है। तो चलिए अब हम इनको कर लेते हैं अटैच। तो इन पट्टियों को लगाने के लिए ये जो हमने पहले जॉइंट कटिंग की है, इसमें जगह जगह जो हमारी जॉइंट है पहले इनको अटैच करेंगे और इनको पहले बराबरी से कटिंग कर लेंगे। तो इसको हमें यहाँ से इस तरह से पलट देना है और यहाँ से सिलाई लगाकर इसको अटैच कर देना है। तो सभी जॉइंट पर हमने सिलाई लगा दी है। अब इनको करना है हमें साइड में और ये जो हमारा घेर है इसको ले लेंगे, इसको उल्टा करके रख लेना है इस तरह से। अभी ये पूरा हमारा राउंड है और इसके ऊपर इन पट्टियों को रखेंगे उल्टा करके। जहाँ पर भी सेट हो पा रही हो गोलाई से वहाँ पर आप इनको अच्छे से जमा लीजिए। पहले पूरे घेर में हमने गोलाई से पट्टियों को सेट कर लिया है। गोलाई से कटिंग की थी तो बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हुई है हमको, नहीं तो अगर सीधी कटिंग कर लेते हैं तो फिर वो उनमें झोल आता है, वो सेट नहीं हो पाती हैं। तो पिंस लगाकर इस तरह से हम इनको अटैच कर देते हैं ताकि यहाँ वहाँ नहीं जाएँ और आराम से हम इसमें सिलाई लगा सकें। तो पिंस लगा के इसको हमने अच्छे से सेट कर लिया है यहाँ से और यहाँ से। अभी ये खुला हुआ है, पिंस लगा के तो पहले ही हमने इसको सेट कर रखा है। सिलाई लगाते लगाते इनको हम यहाँ पर अटैच कर लेंगे और यहाँ से सिलाई लगाते जाएंगे और पूरे नीचे साइड हमें राउंड में सिलाई लगा देना है। तो यहाँ से लेके पूरे राउंड में हमने पट्टी को नीचे साइड से तो अटैच कर दिया है। अब जो हमने पिंस लगाई थी इनको निकाल देना है। अब इसको हमें पलट देना है, यहाँ से लेंगे और इस तरह से पलट देंगे, इसको पलट के कर लेंगे सीधा और इस पट्टी को भी हम ऊपर ले आएंगे। तो इसको पलटने के बाद यहाँ पर हमें लगा देनी है पॉइंट की सिलाई पूरे में गोल गोल। तो पॉइंट की सिलाई भी हमने इसमें लगा दी है। अब हमें इसको यहाँ से अटैच करना है। तो इसको यहाँ से हम ऐसे अंदर फोल्ड करते जाएंगे इस तरह से और इसको अटैच करेंगे। तो फिर से हम इसमें पिंस लगा के इसको सेट कर लेते हैं ताकि बार बार ये नीचे नहीं लटके। तो यहाँ से लेके पूरे राउंड में हमने सिलाई लगाकर पूरे में पट्टी को अटैच कर दिया है। अब ये हमारी जो गोल गोल कमर है इसमें हमें करना है अपनी चोली को अटैच। तो ये जो पूरा घेर है ना, ये तो पूरा गोल गोल है, लेकिन हम ये कट्स लगाए हैं कि पता चल जाए कि हाँ ये एक साइड का पोर्शन हो चुका है, इससे हमारे घेर को लगाने में छोटा बड़ा नहीं हो, इस ये कंफर्म हो जाता है, इसलिए हमने ये कट्स लगाए हैं। तो चलो, तो किस तरह से इस घेर को लगाना है, पहले इस चोली को लेंगे, इस तरह से रखना है और फिर लेंगे अपने घेर को, इसको हम इस तरह से रखेंगे और ये देखो, ये हमने इसको पहना दिया। अब यहीं से इसको गोल गोल में सिलाई लगाकर अटैच कर देंगे। पूरे गोल गोल कमर पर हमने सिलाई लगा दी है। इसी के साथ हमारी ऊपर की फ्रॉक तो बनके हो गई है रेडी। बस अब बचा है इसका कैप बनाना। चलो अब बनाते हैं इसकी कैप। तो कैप बनाने के लिए सबसे पहले हमें अपने सर को नाप लेना है। इस तरह से आप मेजर कर लीजिए। ये देखिए, मुझे तो दिख नहीं रहा है, तो आप ही लोग कमेंट करके बता दीजिए कितने इंच आ रहा है। तो ये आ रहा है हमारा 21 इंच का। तो 21 इंच इसका हमें राउंड चाहिए। तो जो हमारा यहाँ नीचे से घेर में से फैब्रिक बचा था, तो इसी में से हम ये कैप बनाने वाले हैं। और अभी हमारा फैब्रिक रखा है 4 फोल्ड में। तो हमारे हेड का मेजरमेंट है 21 इंच का। ये फैब्रिक 4 फोल्ड में है, इसलिए इसका 4 पार्ट कर लेंगे तो आ जाएगा 5.25 इंच। यहाँ पर ये किनारी है तो यहाँ पर वेलवेट नहीं आ रहा, इसलिए इस किनारी को यहाँ से हम कटिंग कर देंगे। अब यहाँ से इंची टेप को रखना है 5.25 इंच पर। 5.25 इंच पर निशान लगा देंगे और इसकी लेंथ जितनी भी, जितना भी हमारा फैब्रिक है हम पूरी रख लेंगे। तो अब इसको हम इस तरह से मिला देंगे, ये देखो इस तरह से। और अब इसकी कटिंग करेंगे। तो ये देखिए हमारे कैप की कटिंग हो चुकी है। अब इसको यहाँ से अलग-अलग कर लेंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाएंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगा देंगे। अब इसको यहाँ से खोल देना है बीच में से और इस वाले को भी खोल देंगे और इसके ऊपर रख देंगे इसको। अब यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक इसमें सिलाई लगा देंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक हमने सिलाई लगा दी है। अब इस कैप को कर लेंगे हम सीधा और इसमें लगाएंगे यहाँ पर पट्टी। पट्टी लगाने के लिए हमने फैब्रिक लिया है 5 इंच चौड़ा। इसकी लंबाई है इस कैप के हेड के बराबर और यहाँ से इसमें सिलाई आ जाएगी। यहाँ से सिलाई लगा दी। इसके बाद इसको कर लेंगे हम सीधा, सीधा करके इसके अंदर करेंगे, अंदर कर देंगे और यहाँ से इसमें गोल गोल में सिलाई लगा देंगे। अंदर से गोल गोल हमने इसमें सिलाई लगा दी और इसके मार्जिन को इस तरह से हमने खोल दिया दोनों साइड। अब पट्टी को पूरा निकाल लेंगे बाहर। बाहर निकालने के बाद इसको हाफ में पलट देंगे। आधा हमने इसको पलट दिया। अब इसको लेंगे और यहाँ से इसमें सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे और इसके मार्जिन को आधे इंच अंदर करते जाएंगे। तो पट्टी हमारी लग के रेडी हो चुकी है। अब बस इसमें लगाना है हमें अपनी बॉल। ऐसे बॉल और लगा देते हैं। अब हमने ले लिया एक फैब्रिक, इसको यहाँ से फोल्ड करेंगे और एक बार यहाँ से फोल्ड कर देंगे और गोलाई में कट कर लेंगे। और ये कतरन को फेंकना नहीं है, हमारे काम आने वाली है ये। तो इस राउंड वाले फैब्रिक को यहाँ से सिलना स्टार्ट कर देना है। दूर दूर इसमें टाँके लगा लेंगे गोल गोल। इसको हमने गोल गोल सिल दिया है। अब लेना है हमें अपनी कतरन को, अच्छे से इसके अंदर भर देंगे और इसको हमें इस तरह से राउंड करना है और इन दोनों धागों को पकड़ के इस तरह से खींच देना है। गोल गोल कर लेना है, बॉल जैसी लगने चाहिए। इसी धागे से इसको बांध देना है और इसका मोमोज बना देना है। तो ये देखिए बॉल तो हमारी बन चुकी है। और अब ले लेंगे हम अपनी कैप को और इसको यहाँ पर अटैच करेंगे। ये नहीं समझ में आ रहा है इसको कैसे टक करें, तो मैं सोच रही हूँ एक काम करना चाहिए, इसको यहाँ से कट कर देते हैं।
इसको हमने कट कर दिया, यहाँ से कर लेंगे इसको उल्टा और यहाँ पे साथ में इसको भी लेके चलेंगे। इसको भी यहाँ पर रख लेते हैं और साथ में ले चलते हैं। इसके मार्जिन को निकाल लिया हमने बाहर। अब इस यहीं पर लगा देंगे सिलाई। अलग अलग एंगल से हम इसमें सिलाई लगा देंगे। चलो तो अब चेक कर लेते हैं कैसी आई है। तो ये देखिए कितना बढ़िया हमारा ये आ गया है। तो इसी के साथ हमारी कैप भी बन चुकी है। ये रही हमारी कैप। तो ये रही हमारी सेंटा क्लॉज वाली फ्रॉक और ये रही हमारी सेंटा क्लॉज वाली कैप। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं इस ड्रेस को आपको वेयर करके दिखाती हूँ, ये सेंटा क्लॉज जैसी लग भी रही है या नहीं। तो सेंटा क्लॉज ड्रेस को मैंने वेयर कर लिया है। तो अब आप लोग बताइए कि मैं सेंटा क्लॉज जैसी लग रही हूँ या नहीं लग रही हूँ। और ये है हमारा कैप और ये है हमारे इसका नेक, हमारी ड्रेस का वी नेक वाली कॉलर एंड ये रही हमारी स्लीव्स और ये हमारा बेल्ट। ये मेरे पास पहले से रखा हुआ था, ये सिर्फ एक लेस है और इसमें सिर्फ हुक आई है और कुछ भी नहीं है। आप लोग नहीं तो बोले बेल्ट बनाना नहीं बताया है, इसलिए मैं आपको पहले ही बता रही हूँ। तो आप लोग जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए कि आपको सेंटा क्लॉज ड्रेस की कटिंग एंड स्टिचिंग कैसी लगी, और अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।